आपके बास लेके आई हूं POS की expressions POS means product of sum Before start my topic First of all subscribe my channel And press bell icon for the latest updates Now let's start my topic So today's topic is Updain the minimal POS expressions For the switching functions given below Using a 4 variable K mapping तो आज की वीडियो में हमारे पास है POS की expressions है सबसे बहले हम function लेते हैं उसमें 4 variables है A, B, C, D A, B, C, D हमारे पास 4 functions है जब हमने POS लेना है तो हमने यहाँ पर PIE के साथ denote करना है मेरे पास कौन से नंबर है 3, 4, 6, 7, 11, 12, 13, 14, and 15 तो यहाँ से बता लग रहा है कि 4 variables है It means 2 की पार 4 is 16 तो हम 16 boxes बनाएंगे 16 boxes बनाएंगे अब यहाँ पर है POS SOP में हमने किया था जब हम peering करते थे तो हम उसके 1, 1 के साथ peering करते थे बट POS में जब हमने peering करनी है तो हमने 00 की peering करनी है clear? तो उसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर 16 जो है वो boxes बनाई है यह 16 boxes बना दी है मैंने देखो इसमें मेरे पास क्या है यहाँ पर इस side पर हम लोग लिख रहे है 00, 01, 11, and 10 और अपर side पर लिख रहे है 00, 01, 11, 10 and इधर हमारे पास है 4 variables है A, B, and C, D यहाँ पर मैं लिखोंगी A plus B A plus B complement A complement plus B complement A complement plus B and टॉप पर मेरे पास है C plus D C plus D complement C complement plus D complement C complement plus D अब देखो मारे पास कौन-कौन सा नंबर है 3, 4, 6, 7, 11, 12, 13, 14, and 15 तो हम क्या करेंगे 3 पर हम लिखेंगे 0 and 4 पर हम करेंगे 0 next 6 number है 6 पर हमारा आगया 0 7 है 7 पर हमारा नंबर क्या आएगा 0 उसके बाद 11 पर हमारा नंबर आ रहा है 0, 12 पर भी 0 11 पर भी 0, 12 पर भी 0 13 पर 0, 14 पर 0, and 15 पर 0 हमने यह सारे नंबर लिख दी है इसकी जो output हमारे पास है हमने उसको filling कर दी है पर हम PUS कर रहे हैं तो यहाँ पर pairing हमारी 0 के साथ बनेगी clear उसके बाद है बाके जो remaining terms होती है वहाँ पर हम क्या करते है 11 के साथ pairing 11 लिख देते है clear तो उसके accordingly देखो यहाँ पर क्या आया हमारे पास जो है हमने क्या तरना होता है common values को find out करना होता है common values देखो इसमें क्या है सबसे पहले जो हमने यह वाली pairing करी है इसमें common values है C bar plus D bar and second वाली जो है इसमें देखो पहले तो हमारी pairing बनी यह वाली दूसरी हमारी वाली यह वाली pairing बनी 4, 0, 0 की और तीसरा बना हमारा 0-0 ये left side है और ये right side पर 0-0 का है तो first वाले का result आता है C compliment plus D compliment second वाले का B compliment plus D third वाले का A compliment plus B compliment तो हमारा ये answer आ गया function of A, B, C, D का function क्या आता है first का आता है A compliment plus B compliment second bracket में B compliment plus D and third bracket में C compliment plus D compliment तो ये हमारा answer है इस question का clear अब हम एक और example लेकिया है ये जो next example है मेरे पास इस example में देखो मैंने क्या किया है मैंने एक ही question दिया है उसी को हमने minimize करना है SOP method के साथ and POS के साथ मतला हम एक ही question को SOP के साथ भी करेंगे POS के साथ भी करेंगे firstly मैंने क्या किया है इसको SOP के साथ किया है जब हम इसको SOP के साथ करते हैं तो वो ही हमारा rule है 4 variables है 16 हम boxes बनाएंगे हमें number given है 0, 1, 4, 5, 9, 11, 13, 15 SOP करने के लिए इन numbers में 11 लिखतेंगे 1, 1, 1, 1, 1 and 13 number पर 15 पर 11, पर 9 पर clear और जो remaining है वहाँ पर हम 00 लिख देते हैं और हम देखते हैं हमारे पार यहाँ पर pairing कौन-कौन जी बन रही है यह दोखो 4 numbers की बन रही है 1, 1, 1 and इधर बन रही है 4 number की 1, 1, 1 तो हमारे पास जो first है उसका result क्या आगया है A compliment, C compliment and second का result क्या आया है A bar plus C bar plus AD is the minimized expression for the SOP form के लिए clear है अब हम second करते हैं देखो second में हमारे पास क्या आ रहा है second को मैंने किया है PUS form के साथ PUS में भी क्या है होता तो साला सेम ही है बस इसमें क्या होता है आपने 0 के साथ pairing करनी है अब PUS form में हम कौन से number लेंगे जो हमारे पास SOP में आगे वो number नहीं लेने जो remaining numbers हैं उसको लेके चलेंगे clear जैसी ही देखो यहाँ पे 0, 1, 4, 5, 9, 11, 13, 15 यहाँ पे number कौन कौन से missing है 2, 1, 3 हमने 2 और 3 पे 00 ले लिया उसके बाद है 6, 7, 8 ठीक है जी उसके बाद है 6, 7 पे ले लिया 8 पे ले लिया 10 पे ले लिया हमने 12 पर ले लिया एंड 14 पर ले लिया यहाँ पे हमने कह लिया 0000 और यहाँ पे एक पे और ही मेरे पास यह वाला बन गया 4 boxes और इधर से left side है यह मेरे पास right side है तो first वाले का जो है common के आ गया A plus C complement और second वाले का आ गया A complement plus D तो जब मैंने PUS form ली तो उसमें मेरे पास यह minimize expression for PUS form की आ गई है clear?